O foodies, welcome to Mona's Easy Food Magic. आज मैं लेके आई हूँ कुट्टू के आटे वाली रोटी जो नवरात्रि में खाई जाती है या ग्यारस के व्रत पर लेडीज़ खाती है। ये बहुत ही अच्छी बनती है। इसकी बिल्कुल सिंपल प्रोसेसिंग है। ये वाला मैंने आटा लिया है, ये 250 ग्राम है। तो आप इस टाइप की पैकिंग में ये आटा आता है, आप यूज़ में लीजिए। जो न्यू begginer है, जिनको ये बनानी नहीं आती, मैंने बिल्कुल ईजी स्टेप से इसे बनाई है, वो भी बना लेंगे। ये बनाते वक्त काफ़ी अनकंफर्टेबल हो जाती है। इन यानी कि जब हम इसे बनाते हैं तो ये बीच में से टूट जाती है। तो आप ये ट्रिक्स ज़रूर देखिए, आपकी रोटी कभी नहीं टूटेगी, बहुत ही सॉफ्ट और अच्छी बनेगी। तो मैंने इसे एक छन्नी में से छान लिया है क्योंकि इसके अंदर इसके छिलके निकलते हैं, इसे दूर करना होता है, तो इस टाइप के छिलके निकलते हैं फ्रेंड्स।
छानना इसलिए ज़रूरी होता है
तो अब ये इसे अच्छे से एकदम फाइन पाउडर की तरह छन गया है और अब मैंने इसमें थोड़ा सा नमक ऐड कर दिया टेस्ट के अकॉर्डिंग, और इसमें greenchilly ऐड की है जो बहुत टेस्टी लगती है। ब्लैक पेपर भी ऐड करना चाहे तो आप ऐड कर लीजिए। और इसमें मैंने दो उबले हुए आलूओं को ऐड कर लिया। इसके बिना ये रोटी बनने में अच्छी नहीं लगती, तो इसे आलू ज़रूर ऐड कीजिए। और आटा और आलू इन दोनों को अच्छे से मैश कर लीजिए ताकि इसकी लोच अच्छी बन जाए और खाने में भी ये टेस्टी लगे। आप इसके अंदर धनिया पत्ती भी ऐड कर सकते हैं, मैंने स्किप की है, आप ऐड करना चाहें तो कर सकते हैं। तो इस तरह आप थोड़ा-थोड़ा पानी लेके गुनगुना पानी से लगाइएगा, बहुत अच्छा लगेगा। तो देखिए ये ऐसा लगेगा। ये आम चपाती की तरह तो नहीं बनता क्योंकि इसके अंदर इतनी लोच नहीं होती। तो अब आप ये ट्रिक्स देखिएगा कि मैं इसे कैसे बना रही हूँ। इसे बनाते वक्त ये ज़रूर टूटती है, तो आप इस ट्रिक से बनाएंगे तो आपकी कभी नहीं टूटेगी फ्रेंड्स। आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा मेरे वाले ट्रिक से। तो आप एक लोई को कम या ज़्यादा, जैसे बड़ी या छोटी बनाना चाहें आप ले लीजिए। तो इसे अब थोड़ा सा सूखा आटा डस्ट कर लीजिए, इससे क्या होता है। और आप फिंगर की सहायता से ऐसे टैप टैप करते रहिए, जितनी बड़ी आपको करनी है चपाती को वैसे टैप टैप करते हुए इसे फैला लीजिए। चारों तरफ से इसको ऐसे गोल घुमाते हुए टैप टैप करते रहिए, ये बिल्कुल भी नहीं टूटेगी। आप देख पा रहे हैं, ऐसे एकदम ऐसे करना है आपको जैसे मैंने दिखाया है। तो ये बनकर तैयार है। तो अब मैं इसे तवे पे डाल रही हूँ।
इसे पकने में थोड़ा
थोड़ा टाइम लगता है तो इसके ऊपर थोड़ा सा मैंने घी ग्रीस कर दिया है और इसको ऐसे थोड़ा-थोड़ा करके इसके ऊपर घी डाल लीजिए। और अब इसकी साइड चेंज कर लीजिए। ये टाइम लेकर ही बनती है, ये नहीं है कि हाँ एक सेकंड में चपाती की तरह पक जाए। अगर आप जल्दीबाजी में पकाएंगे तो ना ये अंदर से कच्ची रह जाती है। तो इसको थोड़ा-थोड़ा करके यानी कि अच्छे से पकने दें। पहले नीचे की साइड से अच्छे से एकदम क्रंची हो जाए तब इसकी साइड चेंज कर लीजिए। Because ये क्या होता है कि ना ये टूटती बहुत जल्दी है। तो आप इसको ए, किस बारी में पका लें पहले एक साइड से, फिर उसको घी से ग्रीस कर लें, फिर उसकी साइड चेंज करें। बीच बीच में इसको बिल्कुल भी टच ना करें, ऐसे करेंगे तो आपकी ये चपाती टूट जाएगी। तो इसे प्रेस करके पकाइएगा फ्रेंड्स, वरना ये अंदर से कच्ची रह जाती है।
तो इसकी कुछ छोटी छोटी चीज़ें हैं, हम ध्यान रख के इसको अच्छे से बना सकते हैं। जो न्यू बिगनर्स हैं, जिनको जो बहुत ही अनकंफर्टेबल महसूस करते हैं इसे बनाने में, वो भी अब झट से बना लेंगे मेरी इस ट्रिक से। कुछ भी नहीं करना फ्रेंड्स, बस तो हल्का जो हमें साइड में आटा रखना है, यही जिस आटे की हम चपाती बना रहे हैं उसी आटे को थोड़ा सा डस्ट करके फिंगर से टैप टैप कर लीजिए और ये आपसे बन के रेडी हो जाएगी। इस तरह मैंने एक एक करके सारी बना ली है। तो ये व्रत में खाई जाती है, बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस बनती है। आप ज़रूर ट्राई कीजिए, बिल्कुल सिंपल और इजी प्रोसेस है। तो कैसी लगी आपको ये वीडियो मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट्स में। वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना फ्रेंड्स बिल्कुल मत भूलिएगा। तो मिलते हैं हम जल्दी ही ऐसी इजी और सिंपल रेसिपी के साथ फ्रेंड्स। तो तब तक के लिए bye bye friends, thanks for watching.